तो अभी हम लोग अपाटमेंट के अंदर आ चुके हैं और अपाटमेंट सेंटर पर यह हैं और यहां हमारा चार्जिंग और हमारा यहां पर लगेज तो सबसे पहले यह है एक बड़ा सा हॉल जिसमें इधर पर किचेन है इधर पर कोमन सिटिंग एडिया तो मैं सबसे पहले किचन से सुरू करता हूं तो यह बेसिक सा किचन अच्छा है किचन ऐसा किचन है फ्रीज माइक्रोवेब गैस ओवेन सब कुछ है और यह अपना बाहर का सीन बाहर पहार है और यहां पर एक ऐसा बिल्डिंग सा है कुछ यह सोरी अपार्टमेंट का यह है और इधर पहार और यह अपार्टमेंट फिर मैं आपको ले चलता हूं होल के तरफ तो होल में एक यह डाइनिंग टेबल है और एक आपका वर्ग प्लेस है और एक है एंजी का एसी दिया गया है सोफा और एक टीवी और एक और सोफा और एक सोफा कम बैड तो आप इसको बाहर निकालके आप दो आदमी सो सकते हों और एक और सोफा वहां पर और यह बहुत बढ़ा सा हॉल है और फिट दूसरा बैडरूम है बैडरूम में अपना बंदा सो रहा है और बैडरूम ऐसा है आलिसान सा बैडरूम है मैं इधर से आपको बैडरूम दिखा देता हूँ तो यह अलमीरा है ब्यूटिफुल सा बुड़न फिनिश दिया गया है इसमें और यह अपना नौर्मल सा कबड़ और यहां पर आया और यहां पर सिंपल सा मिरर और यहां पर तकिया तो हम लोग के दो दिन का टरीप है इसर पर कल रात को ही निकल जाएंगे हम लोग और यहां पर ड्रेसिंग एरिया जहां पर आप अपने आपको देख सकते हो कपड़े पहन सकते हो और यहां पर अपना भावे स्वया हुआ और यहां से आप स्मोकिंग एडिया है आप यहां से अपना अपार्टमेंट के बाहर देख सकते हो कैसा है बहुत ही सुन्दर वह आपको दिख रहा होगा पहार लाजवाब साथ और यह आसपास का एडिया है हमारे तो यह बेसिक सा अपार्टमेंट है और एक फ्रीज यहां भी रखा हुआ है और एक फ्रीज अंदर भी रखा हुआ है तो यह यूज का तो नहीं है मैं जा रहा हूं और यह है बातरूम तो ऐसा बातरूम है बातरूम में एक वासिंग वसीन है सीट मुशर दान मतलब डेस्टबीन आप अलीज आ दूबन आ जिसमें आपको देख सकते हैं ओखुड दूस दूस मतलब नहने का एडिया यह आपको दूस है आलिसान सा दूस और हमारे अलिसान से बच्चे जो नंगा है सामने मताना जो नंगा नहीं है वो सामने आ सकता है